हाय एवरीवन, आप लोग कैसे हैं? होप कि आप लोग अच्छे होंगे। तो फिर से एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। बिहार लैंड सर्वे 2024 में बिहार में जमीन सर्वे को लेकर बड़ा बदलाव, लोगों के लिए आई राहत वाली खबर, पूरी जानकारी क्या है मैं बताऊंगा आपको। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अब तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना, ताकि जो भी ऐसे लेटेस्ट अपडेट हो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। तो वीडियो को बिना देर के शुरू करते मैं आपको बता दूं कि बिहार लैंड सर्वे मंत्री दिलीप जायसवाल ने कहा है कि जमीन सर्वे से पहले जो चरण में हम लोग समय देने जा रहे हैं, पहले चरण में लोगों ने शुरुआती तौर पर समय मांगा है। मैं आपको बता दूं कि बिहार में जमीन सर्वे को काम तेजी से तेज से जारी है। अभी शुरुआती दौर तो लोगों को कई तरह की समस्या भी हो रही है, इसे विभाग भी मान रहा है। यही वजह है कि विभाग ने पहले फेज में अभी समय बढ़ाने का फैसला किया है। लोगों के लिए राहत वाली खबर है कि राजस्व भूमि एवं सुधार विभाग के मंत्री दिलीप जायसवाल ने बीते गुरुवार को 19 सितंबर को मीडिया को इस संबंध में जानकारी दी है। कहा है कि 2-3 दिनों इस संबंध में नोटिफिकेशन भी जारी हो जाएगा। मैं आपको बता दूं कि पहले चरण में मिलेगा ज्यादा समय। दिलीप जायसवाल ने मंत्री दिलीप जायसवाल ने कहा कि जमीन सर्वे से पहले चरण में हम लोग समय देने जा रहे हैं। पहले चरण में लोगों ने शुरुआती तौर पर समय मांगा है, उनको स्व घोषणा पत्र आदि देना है, तो हम पहले चरण में समय देने जा रहे हैं। इस सवाल पर कि, कि पहला चरण कब तक चलेगा, इस पर दिलीप जायसवाल ने कहा कि 2-3 दिन में नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, इसके बाद तिथि के बारे में पता चल जाएगा। हालांकि उन्होंने इस संबंध में यह भी साफ कर दिया है कि सिर्फ पहले चरण में हम लोग ज्यादा समय देंगे ताकि जो जमीन के मालिक हैं उनके सर्वे में कोई दिक्कत का सामना न करना पड़े। तो मैं आपको बता दूं कि मंत्री ने साफ कहा किसी भी सूरत में नहीं रुकेगा सर्वे। वही दूसरी ओर चर्चा यह भी है कि बिहार में कई चरणों को देखते हुए जमीन सर्वे का काम रुक सकता है या फिलहाल बंद किया जा सकता है। इस पर मंत्री जायसवाल ने साफ साफ कर दिया सर्वे का, का काम किसी भी सूरत में नहीं रुकेगा। उन्होंने कहा कि जमीन माफिया और जिन लोगों सरकारी जमीन पर अतिक्रमण किया है उन लोगों के अफवाह फैलाया है और जमीन का सर्वे रुका रुकने वाला नहीं है, यह रुकने वाला नहीं है। आम आदमी को कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा, विभाग उसकी चिंता कर रही, इसके लिए फर्स्ट स्टेज में हम समय बढ़ाने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं कि बिहार जमीन सर्वे को लेकर हो गया एक महीने। बता दें कि बिहार में पिछले महीने जो है 20 अगस्त से जमीन सर्वे हुआ, देखा जाए तो एक महीने बीत चुके हैं। हालांकि जमीन स्तर पर कई तरह की समस्या आ रही है, लोगों के बाहर रहते हुए कोई तो कोई लोग ऐसे जिनके पास जमीन से संबंधित किसी तरह के कागजात नहीं, हालांकि विभाग ने उसके लिए उपाय और तैयारी की है। लगातार इस संबंध में अधिकारियों को दिशा निर्देश भी दिया जा रहा है और विभाग दावा किया है कि लोगों को किस तरह की समस्या नहीं होगी। तो सरकार की ये जमीन सर्वे जो है रुकने वाली नहीं। तो इस विषय में आपका क्या कमेंट है जरूर कीजिएगा।